नमस्कार दर्शेको केने न्यूज चैनल में आपका स्वागत है अन्ताकर विधास सभा में कॉंग्रेस विधायक काटने के बाद राजनेती गली यारों में मामला गहमाया है एक और अनुपनाग जो कॉंग्रेस से विधायक रहे जिनका टिकेट काट दिया गया और अब वो निर्दली नामंकन भर चुके अब शेत्र के पुराने 30 कॉंग्रेसी बदादी कारियों ने भी आज अपने सेकडों कारी करताओ के साथ सामुई इस्तिफा दे दिया और कॉंग्रेस पार्टी के आला कमान पर आरोप लगाते वे कहा कि लोग प्रियन नेता विधाया का टिकट काट कर ऐसे इनसान को टिकट दिया जो खुद अपने ग्राम पंच्या चुनाओ हाल ही में 608 से हारा पार्टी बिना किसी से चर्चा किये मनमर जी किसी को भी कॉंग्रेस का प्रत्यशी बनाया है जिससे नराज और दुखी मन से पार्टी छोड़ने को मजबूर हुए और आज सामुई कुरूप से इस्तिफा दिया कॉंग्रेस किसी हाल में ये विधान सभा सीट नहीं जिस सकता कॉंग्रेस प्रतादिकारियों ने दावा किया है कॉंग्रेस कि निईू रखने वाले सारे लोग सामुई कूप से इस्तिफा दे रहे क्या वज़े हैं अंतागर विधान सभा के जैसे जोन अध्दक सेक्टर अध्दक ब्लोक अध्दक ब्लोक कॉंग्रेस के पतादी कारी किसी को भी विश्वास पे ना लेकर किसी व्यक्ति को टिकीट देना एक गलत बात है जो पदादीकारियों का घोर अपमान है लगाका छेतर में विकास पुरुष के नाम से जाने जाने वाले अनूपना किस की राजनिती का सिगार हो गए राजनिती बड़े वहदे वाले बड़े वहदे वाले जैसे कांकेर और राइपूर के जो पदादीकारी है इन लोगों के चलते वो अपने चहते को जो पिछले तीन तीन चुनाओं में विरोध किया उस व्यक्ति को उपर कारिवाई ना करते हुए उसके कहने पे टिकेट दिया गया जिसका हम घोर विरोध करते हैं और आज ये समुई इस्तिवा दे रहे अभी अनुपनाग जी का कहना है कि लगातार शेत्रे में अभी जिनको पार्टी ने टिकेट दिया है अपने ही विदा बतब नगर पंचाट जो ग्राम पंचाट का चुनाओ है तरिवाद 600 बोर्ट से हारे कैसे जीत पाएंगे पार्टी फिर इस पेर जीती नहीं पाएगा कोंग्रेस अनुपनाग को जीता के लाएंगे यह हम संकल्प लेते कितने लोग इस्तिवा दे रहे हैं आज कम से कम तीस लोग जिन्हें हम किसी को बुलाए नहीं सून का राय है ऐसे सैक्रो करे करता है जो अनुपनाग के समर्थन में कंग्रेस पार्टी से इस्तिवा दे रहे